Hello everyone, welcome to our YouTube channel free UPSC preparation. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं National Human Rights Commission के बारे में। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, please subscribe the channel, like the video and अगर आपके पास कोई डाउट है या कोई सजेशन है तो आप कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं। इस लेक्चर को आप पढ़ भी सकते हैं हमारी website W W dot free U P S C preparation dot com पर, और इसके अलावा बाकी जो सोशल मीडिया लिंक्स हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का lecture significant issues in Indian administration में National Human Rights Commission. तो सबसे पहले बात करते हैं ह्यूमन राइट्स के बारे में, उसके बाद में डिस्कस करेंगे National Human Rights Commission के बारे में। ह्यूमन राइट बेसिकली कुछ स्टैंडर्ड्स होते हैं जो लोगों को डिग्निटी, फ्रीडम, इक्वलिटी, जस्टिस और पीसफुल लाइफ बिताने में हेल्प करते हैं। जब भी कहीं पर भी वर्ल्ड में किसी भी पर्टिकुलर कम्युनिटी के साथ, किसी पर्टिकुलर इंसान के साथ अगर कुछ गलत हो रहा है या उसके साथ सब ह्यूमन बिहेवियर हो रहा है तो उसके regarding concern throughout the world होता है और स्टेप्स भी लिए जाते हैं, बहुत सारे इनिशिएटिव लिए जाते हैं, बहुत सारे स्टेप लिए जाते हैं ताकि ह्यूमन राइट्स का कहीं पर भी वायलेशन ना हो। ये इशू बार बार उठता है, चाहे वो रोहिंग्या मुस्लिम की वजह से हो, चाहे फिर वो किसी और पर्टिकुलर रीज़न की वजह से हो। इवन जब आ, आपका 370 हटाया गया जम्मू एंड कश्मीर से, तब भी काफ़ी सारे इंटरनेशनल लेवल पे ये इशू उठा था और even during the farmer protest human right का काफ़ी बार जिक्र देखने को मिलता है। तो चलिए बात करते हैं ह्यूमन राइट्स की। ह्यूमन राइट बेसिकली कुछ राइट्स होते हैं या कुछ फ्रीडम होती है जो कि हर एक पर्सन को दी जाती है, उसके जन्म से उसके डेथ तक। ओके, और इसके लिए एक इसको कोडिफाई किया गया था ह्यूमन राइट्स को। यहाँ पर 1948 में universal declaration of human rights है, ये यूएन के अंडर है, ठीक है। और इसमें बेसिकली बताया गया था कि ह्यूमन राइट्स कौन-कौन से होते हैं and it was the first attempt to set out a global level, set out a global level, at a global level, sorry, the fundamental rights and freedom shared by all human being. Basically ये फर्स्ट अटेम्प्ट था पूरी ह्यूमैनिटी का या पूरी जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है उनका कि क्या-क्या ह्यूमन राइट्स हैं उनको फॉलो किया जाना चाहिए, बिकॉज 1945 से पहले पूरा वर्ल्ड दो वर्ल्ड वॉर देख चुका था, तो काफ़ी कुछ ह्यूमन राइट को लेकर के अवेयर थे लोग। तो यहाँ पर ये universal declaration of human right को अडॉप्ट किया जाता है एंड देन उसके बाद में आ, हम देखेंगे कि हमारी कंट्री के अंदर, इंडिया के अंदर क्या कुछ स्टेप लिए गए हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं National Human Rights Commission के थोड़े से बैकग्राउंड के बारे में। रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने इसको रेफर किया था as toothless tiger, right. National Human Rights Commission जो है वो एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, established in 1993 under the provisions of the protection of human rights act 1993।
तो ये क्या है, आपको पता होना चाहिए, it's a statutory body. Why? Because parliament के एक एक्ट के थ्रू इसको इनेक्ट या इसको इस्टेब्लिश किया गया है, राइट। अगर इसके कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं प्रोविजन होता तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी होती। अब एन ये जो आपका एन एच आर सी है, ये किस मैंडेट या इसको क्या कहा गया है इस एक्ट के थ्रू, क्या इसका मैंडेट क्या है? So it is responsible for the protection and promotion of rights relating to life, liberty, equality and dignity of the individual guaranteed by the constitution और embedded in the international covenant. यानी कि जो इंटरनेशनल आपके कन्वेंशंस होते हैं या फिर कोई भी ट्रीटी होती है, जैसे universal declaration of human right था वो, या फिर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो फंडामेंटल राइट दिए गए हैं वो राइट सबको मिले, लाइफ एक डिग्निफाइड लाइफ, ठीक है, लिबर्टी हो, इक्वालिटी सबको दी जाए और डिग्निटी के साथ वो अपनी लाइफ जी सके। ये मैंडेट है एन एच आर सी का, राइट। इन इनके तहत ही जो एन एच आर सी है वो काम करता है। मेन फंक्शन क्या है वो देखते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट तो यही है कि ह्यूमन राइट वॉयलेशन के बारे में इंक्वायर करना and also negligence in the prevention of such violation by the public servant. अगर कोई भी सरकारी कर्मचारी, उसकी ड्यूटी है कि उसके अंडर कोई भी ह्यूमन राइट वॉयलेशन ना हो, अगर ऐसा हो रहा है तो इसके बारे में इंक्वायर करने का भी एन एच आर सी का आ, काम है। Then human right research conduct करवाना कि कहाँ पर क्या हो रहा है, जैसे प्रिजन रिफॉर्म को लेकर के या फिर चाइल्ड लेबर को लेकर के, मैनुअल स्क्वेंजिंग को लेकर के बहुत बार रिसर्च भी की जाती है कि यहाँ पर ह्यूमन राइट से रिलेटेड ऐसे ऐसे जो इश्यूज है वो सामने आ रहे हैं और रिकमेंडेशन भी दी जाती है। देन जो आपकी इंटरनेशनल ट्रीटीज़ हैं ऑन ह्यूमन राइट, उनके इफेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन को लेकर के भी ये रिकमेंड करता है and also help in creating awareness regarding the human rights. Then जो आपकी एनजीओ काम करते हैं ह्यूमन राइट के लिए, उनको एनकरेज करना ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा ह्यूमन राइट, एक तो अवेयर हो लोग और दूसरा उसको वॉयलेट अगर कोई करता भी है तो उसके लिए एक प्रॉपर कोशिश की जाए, ठीक है। चाहे obviously national human right commission के पास पनिश करने की अथॉरिटी नहीं है, बट फिर भी कोशिश की जानी चाहिए अवेयरनेस हो और रिकमेंड किया जाए, उसके अलावा रिसर्च होनी चाहिए ताकि गवर्नमेंट तक वो बात पहुंचे और ह्यूमन राइट का वॉयलेशन ना हो पाए। Then it was successful in creating massive awareness of human rights in India. और कंप्लेन बढ़ रही हैं। जब कंप्लेन बढ़ती है तो इसका मतलब ये नहीं होता कि इश्यूज भी बढ़ रहे हैं। डेफिनेटली इश्यूज पहले भी थे, अब भी हैं। कंप्लेन बढ़ने का मतलब ये है कि लोगों का इस पे ह्यूमन राइट कमीशन पे ट्रस्ट बढ़ रहा है और उसकी पॉपुलैरिटी बढ़ रही है, यानी कि जो अवेयरनेस कैंपेन था वो काम आ रहा है। Then played a crucial role in ensuring the rights of disabled and H I V patients. एक टाइम ऐसा था जब लोग एच आई वी पेशेंट को एक सोसाइटी से बाहर मतलब कर देते थे या फिर उनको बहुत ही नीची नज़रों से देखा जाता था और उनके साथ अच्छा बिहेवियर नहीं किया जाता था। देन डिसेबल्ड पीपल जो स्पेशल स्पेशली एबल्ड पर्सनस होते हैं उनके साथ भी अच्छा बिहेवियर नहीं करती थी सोसाइटी, तो उनके लिए उनके राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए एन एच आर सी आ गया है और काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले भी किया। आज के दिन सोसाइटी में एच आई वी पेशेंट और डिसेबल को एक मतलब इतना बुरी तरीके से ट्रीट नहीं किया जाता। देन आप एन एच आर सी को ईजिली एक्सेस कर सकते हो, उस तक पहुँच, पहुँच सकते हो कमीशन तक, चाहे वो फ़ोन हो, लेटर हो या इंटरनेट के थ्रू आप वहाँ मतलब अपनी कंप्लेन दर्ज करा सकते हो। Then the government must inform N H R C on the actions taken on its recommendation within a month. Although N H R C जो है, मान लीजिए इसने किसी पर्टिकुलर एरिया पे रिसर्च किया और उसको लगा कि यहाँ पर ह्यूमन राइट वॉयलेशन हो रहा है और इसके रिगार्डिंग गवर्नमेंट को इसने रिकमेंडेशन भेजी, गवर्नमेंट उसके ऊपर क्या एक्शन लेती है इस बात की रिपोर्ट जो है वो एन एच आर सी को विद इन वन मंथ मिल जानी चाहिए। देन इसके पास सिविल कोर्ट की पावर होती है, यानी कि ये खुद इन्वेस्टिगेट कर सकता है। एंड अगर मान लीजिए कोई कंप्लेन नहीं करता लेकिन खुद को लगता है कि कहीं पर आपका ह्यूमन राइट वॉयलेशन हो रहा है तो उसके रिगार्डिंग भी एक्शन ले सकता है। देन यहाँ पर अपॉइंटमेंट और रिमूवल प्रोसेस काफ़ी स्ट्रिक्ट और स्ट्रिंजेंट की गई है ताकि इसकी इंडिपेंडेंस और इसकी जो ऑटोनॉमी है वो बरकरार रहे। बट इसको टूथलेस टाइगर कहने के पीछे कुछ रीज़न है, कुछ वीकनेस और कुछ चैलेंजेस हैं, उनसे डील करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। First of all, N H R C is only a recommendatory body with no power of prosecution, यानी कि रिसर्च कोई और कर रहा है, प्रॉब्लम या कंप्लेन कोई और देख रहा है और प्रोसिक्यूट करने की जो पावर है वो किसी और के पास है। ये फर्स्ट इशू है, ठीक है। तो अगर आप इसको ह्यूमन राइट वॉयलेशन के इंक्वायरी करने की पावर दे रहे हो तो प्रोसिक्यूशन की पावर भी होनी चाहिए। देन मान लीजिए कि कोई इंसिडेंट एक साल पहले हुआ, 2021 चल रहा है, कोई इंसिडेंट 2018 में हुआ, राइट, तो अब उसके खिलाफ, उस इवेंट के खिलाफ या उस इंसिडेंट के खिलाफ कंप्लेन दर्ज नहीं की जा सकती ह्यूमन राइट वॉयलेशन के लिए। अगर ऐसा कोई इंसिडेंट हुआ, मॉब लिंचिंग हुई या फिर कहीं पर भी किसी पर्टिकुलर पर्सन के साथ गलत बिहेवियर किया गया, तो वहाँ पर अब आप कंप्लेन फाइल नहीं कर सकते, यानी कि इसकी जो टाइम पीरियड है वो वन ईयर है। आप एक साल पहले तक का इशू जो है वो यहाँ पर कंप्लेन फाइल कर सकते हो, उससे पहले का नहीं। देन अगर मान लीजिए <clears throat> कोई पर्टिकुलर अथॉरिटी इसके जो रिकमेंडेशंस थी या इसके जो ऑर्डर्स थे उनको इम्प्लीमेंट नहीं कर पाती है, तो उन अथॉरिटीज़ को पेनलाइज करने का इनके पास कोई भी अथॉरिटी यहाँ पर नहीं है या कोई भी इनके पास पावर नहीं है। तो अगर इनके पास इम्प्लीमेंटेशन की पावर नहीं है, इनके पास प्रोसिक्यूशन की पावर नहीं है, और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ कि एक साल पहले अगर आ, कुछ हुआ तो उसके रिगार्डिंग ये कंप्लेन दर्ज नहीं कर सकते, ये कुछ वीकनेस हैं। देन आ, कुछ एक पर्टिकुलर एरिया में इनके पास लिमिटेड इन्वेस्टिगेशन पावर्स हैं, जैसे कि आर्म्ड फोर्सेज या पैरामिलिट्री, और ये कुछ हद तक जस्टिफाई भी करता है। But still limited power to investigate armed forces and paramilitary is a major concern as far as human right violation या human rights are concerned. Then shortage of adequate number of trained staff to handle the growing number of complaints.
ये हर एक उसके अंदर मिल जाएगा आपको। ये कॉमन सा कॉमन प्रॉब्लम हो गई है कि एडिक्वेट स्टाफ, एडिक्वेट इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है। देन uh, इसके काफ़ी एक एक्सपेंडिचर बहुत ज़्यादा होता है, चाहे वो ऑफिस का एक्सपेंस लगा लो या फिर रिसर्च और अवेयरनेस प्रोग्राम पे काफ़ी ज़्यादा पैसा एक मतलब खर्च होता है। And as non-judicial member position are being filed, uh, filled by ex-bureaucrat, it is alleged that NHRC is more an extension of the government. इसमें क्या है कि जो नॉन जुडिशियल मेंबर की पोजीशन होती है वो बेसिकली वहाँ पर जो रिटायर्ड सिविल सर्वेंट जा कर के बैठते हैं, रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर ये लोग बैठते हैं। तो उसकी वजह से क्या होता है कि ये माना जाता है कि NHRC is more or less is an extension of the government. Government का ये एक वो है अलग से। मान लीजिए कि ह्यूमन राइट दो तरीके की वॉयलेशन हो सकती है। एक तो कि सोसाइटी में दो लोग रहते हैं, ठीक है, एक तो उनके बीच में ये अगर मान लीजिए ये स्पेशली एबल्ड पर्सन है, राइट, अगर इसके साथ ये पर्टिकुलर पर्सन या पर्टिकुलर कम्युनिटी गलत ट्रीट करती है तो यहाँ पर ह्यूमन राइट वायलेशन हो रहा है। या फिर दूसरा गवर्नमेंट कोई एक्शन ऐसा काम कर रही है जहाँ पर ह्यूमन राइट वायलेशन हो रहा है, तो गवर्नमेंट का ही पार्ट है एनएचआरसी, गवर्नमेंट के ही एक्स ब्यूरोक्रेट वहाँ पर अपॉइंट किए जा रहे हैं, तो हाउ कैन यू इंश्योर कि गवर्नमेंट के अगेंस्ट वो स्टेप ले पाएंगे या फिर उस प्रॉपर रिसर्च भी कंडक्ट कर पाएंगे, एक तो ये एक मेजर कंसर्न है। Then there are certain steps needed to empower the NHRC. First of all, एक तो कंटेम्प्ट और इम्प्लीमेंटेशन का कुछ मैकेनिज्म होना चाहिए कि जो एनएचआरसी रिकमेंड करता है उसकी रिकमेंडेशन को सुना जाए, उनको फॉलो किया जाए, ऐसा कोई मैकेनिज्म होना चाहिए। देन जो अवेयरनेस कैंपेन है उसके रिगार्डिंग स्पेशल फंड हो। थर्ड, आप कह सकते हो कि आर्म फोर्सेस पैरामिलिट्री को इसके एम्बिट में लाना चाहिए ताकि और ज़्यादा इसके मतलब जो कवरेज है वो बढ़ सके। देन इसके जो एक्सपेंडिचर होता है ना वो चार्ज एक्सपेंडिचर हो फाइनेंशियल ऑटोनॉमी। देखिए दो तरीके के एक्सपेंडिचर होते हैं। एक एक्सपेंडिचर जो होता है ना वो बेसिकली बजट में पेश किया जाता है। बजट का तो ऑल्दो दोनों ही पार्ट होते हैं, बट उसमें क्या होता है कि पार्लियामेंट उसके ऊपर वोट कर सकती है। मान लीजिए कि कोई नई स्कीम चलानी है या किसी पर्टिकुलर डिपार्टमेंट को रिसर्च के लिए या किसी और काम के लिए इतना पैसा देना है, ये ग्रांट्स होती हैं, ठीक है, ये या फिर कह सकते हैं डिमांड फॉर ग्रांट। ये क्या होता है, इसके ऊपर पार्लियामेंट वोट करती है, जो बजट पास होता है तो उनके बाद उसके बाद में उनको पैसा दिया जाता है। ये हर साल होता है, हर साल बजट आएगा, हर साल जो है वो एक्सपेंडिचर आपको मिलेगा। लेकिन कुछ एक्सपेंडिचर ऐसे होते हैं जिनको बजट में पेश तो किया जाता है लेकिन उनके ऊपर वोटिंग नहीं होती, उनको कम ज़्यादा करने का हक जो है वो पार्लियामेंट के पास नहीं होता, उनको बोलते हैं चार्ज्ड एक्सपेंडिचर। तो एनएचआरसी का भी चार्ज्ड एक्सपेंडिचर होना चाहिए ताकि उनको फाइनेंशियल ऑटोनॉमी मिल सके और ये महज एक गवर्नमेंट का ही एक पार्ट बन करके न रह जाए।
Then there is a need to extend the act to genuine human right violation even beyond one year of occurrence. अगर मान लीजिए कोई ऐसा इशू सामने आया है या कोई जेन्युइन कहीं पर ह्यूमन राइट वायलेशन हुई है और हालांकि उस इंसिडेंट को हुए एक साल से ज़्यादा हो चुका है, तो भी वहाँ पर उसको कंप्लेन दर्ज करवाई जानी चाहिए। और ये मुझे मतलब इवन, अ, ये चीज़ होनी ही चाहिए कि एक साल पहले जो कुछ हुआ, अगर कोई जेन्युइन कंसर्न है तो डेफिनेटली एनएचआरसी को सुनना चाहिए। देन कुछ मेजर इनिशिएटिव लिए गए हैं, ये एनएचआरसी की, अ, उसकी सक्सेस स्टोरी बताती हैं, ठीक है। यहाँ पर मैंने पूरी लिस्ट डाली है तो आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। जैसे सिविल लिबर्टीज़ को लेकर के है, देन, अ, ये टेररिज्म के अगेंस्ट बिल लेकर के आई थी गवर्नमेंट 2000 में, देन, अ, इंसर्जें-, इंसर्जेंसी और टेररिज्म के अगेंस्ट ह्यूमन राइट जो वायलेशन होते हैं उनके लिए है, या फिर पुलिस जो अपनी पावर का मिसयूज़ करती है। तो ये काफ़ी सारे हैं, आप इनको वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं, राइट। आगे बात करते हैं, जो आपकी आरबीआई है, इलेक्शन कमीशन है या फिर सीबीआई है, and then NHRC, definitely these all are the key oversight bodies which play a very important और very crucial role in ensuring the good governance and in upholding the democratic values in the country. क्योंकि हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा था ना, रेगुलेटरी बॉडीज़ और ओवरसाइट बॉडीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं कि काम कैसा हो रहा है, ये चेक एंड बैलेंस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Thus, providing an enabling environment for them to function independently without fear or favor is the need of the hour today. एक, एक ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट हो जहाँ पर न वो किसी से डर रही हैं, न वो किसी को फेवर कर रही हैं, रूल को फॉलो कर रहे हैं, रूल ऑफ द लॉ को फॉलो कर रही हैं और काम कर रही हैं। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आज के, आ, मतलब आज के टाइम में। Then it is the, the duty of Parliament and Union Executive to empower them suitably through amendment in existing law, through additional funds and functionaries. And if this is done, we can indeed move toward a new India which is economically strong, participative, corruption free and role model for upholding of human rights, right? तो डेफिनेटली कुछ ऐसे इश्यूज हैं जिनसे डील किया जा सकता है और हमेशा इम्प्रूवमेंट की जगह होती ही है। तो इम्प्रूवमेंट यहाँ पर भी होना चाहिए जिससे हमारा नया भारत इकोनॉमिकली स्ट्रॉन्ग हो। उसके अलावा ह्यूमन राइट के कॉन्टेक्स्ट में हमेशा एक रोल मॉडल की तरह उभर करके आए, ठीक है। ये है होप फ्यूचर की। इसके बाद लेक्चर को ख़त्म करते हैं कोट के साथ। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने कहा था that no nation can become a successful democracy without having strong oversight bodies which can act as a bulwark of the constitution. यानी कि अगर एक सक्सेसफुल डेमोक्रेसी को काम करना है तो वहाँ पर स्ट्रॉन्ग ओवरसाइट बॉडी या रेगुलेटरी बॉडीज़ का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसी के साथ आज का ये लेक्चर ख़त्म करते हैं। आई होप आप सबको पसंद आया होगा और जितनी भी स्लाइड्स हमने यहाँ पर यूज़ की हैं इनको आप पढ़ सकते हैं हमारी website W W dot free U P S C preparation dot com और आप हमें इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं जहाँ पर आपको रेगुलर अपडेट मिलते रहेंगे। ओके, तो नए लेक्चर के साथ मिलते हैं जल्दी। Till then take care and thank you.